हेलो दोस्तों, आज का ये वीडियो सोचने पे मजबूर आपको कर देगा कि आखिर कैसे विश्व अलग तरीके से बिहेव करता है आतंकवाद के मुद्दे पर, और सब अपनी अपनी दुकान चलाने में लगे रहते हैं जब तक उनकी घर में कोई दिक्कत ना हो जाए। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा और ArvindSir Motivation चैनल को Subscribe भी कीजिएगा। Instagram पे फॉलो करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। आप देख पाए होंगे पीछे कि जो Fifa World Cup की कहानी है, आतंकवाद का भयानक सच, Fifa World Cup में बुलाया गया Zakir Naik. ये मैं क्यों कह रहा हूं कि ये घटना आप याद कीजिए, जब पाकिस्तान से मैं परेशानी हो रही थी, वो रह रह के आतंकवादी भेज देता था अपने घर में, हम लोगों के यहाँ हिंदुस्तान में, तो हम चिल्लाते थे कि ये ऐसी दिक्कतें हो रही हैं, तो अमेरिका इस पर कोई निर्णय नहीं लेता था। वो कहता था नहीं ये तो फ्रीडम वॉइसेस हैं, ये तो आज़ादी की आवाज़ें हैं। लेकिन जब ट्विन टावर्स पे हमला हुआ 9/11 में 2001 में, तब वो कहा कि पूरा ग्लोबल, पूरा ग्लोब, पूरा दुनिया टेररिज्म से प्रकोप में है। तब उसको याद आया जब उसके घर में दिक्कत हो गई, वरना हिंदुस्तान चिल्लाता रहे, उससे कोई परेशानी उनको नहीं थी। ये सेम वैसी ही सिचुएशन हो जाती है जैसे कि हमारे बाजू में कोई परेशानी चल रही हो, कुछ गुंडे घुसाए हों और हम चुपचाप हों कि अरे जो कर रहे हैं करने तो हम मदद के लिए क्यों जाएं, और अगला नंबर हमारा रहता है कि हमारे यहाँ आते तब हम कहते बड़े गुंडे आ गए कॉलोनी में। तो इस तरह की स्थितियां आतंकवाद को कभी नहीं खत्म कर पाएंगी। पूरे वर्ल्ड को एक मजबूत सहारा लेना पड़ेगा, मजबूत कदम उठाना पड़ेगा। अगर हम अपनी फायदे की सोचें, दूसरे से मतलब ना रखें, तो दुनिया शानदार नहीं हो पाएगी। ये क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि इनको आप पहचान रहे होंगे। ये हिंदुस्तान में 2016 में Zakir Naik साहब बैन हो चुके हैं। इनके, इनको लेके कहा गया था कि ये जैसे ये वो देते हैं, अपने लेक्चर देते हैं, अपने व्याख्यान देते हैं, अपना भाषण देते हैं, यूट्यूब वगैरह पे देते थे और भी इनके तरीके थे देने के, तो उससे काफी कट्टरता पैदा हो रही थी। बहुत से लोग यहां पर हिंदुस्तान में हिंदू मुस्लिम में नफरत के बीच बोए जा रहे थे। उस चक्कर में जब इनको लगा कि ये अरेस्ट किए जाएंगे तो ये भाग खड़े हुए। तभी लिखा है भगोड़ा, ये देखिए यहां पर भगोड़े शब्द का तभी इस्तेमाल किया है। और अभी क्या हुआ है आपको मालूम है, कतर में Fifa World Cup हो रहा है, वहां पर इनको इस्लाम के प्रचार प्रसार के लिए बुलाया गया है। अब बताइए, एक कंट्री जो कि इनको पकड़ के गिरफ्तार करके जेल में डालना चाहती है, दूसरी कंट्री उसको सम्मान दे रही है। Fifa World Cup पूरे वर्ल्ड का एक इवेंट है। देखिए मुद्दा मैं बता रहा हूं, Fifa World Cup पूरा वर्ल्ड इसको देखता है और वहां पर आप ऐसे बंदे को लाके खड़ा कर दिए हैं जिसका हिंदुस्तान उसको जेल भेजना चाहता है। क्यों? क्योंकि उसको उसमें फायदा उनको लग रहा है, उनको आतंकवाद से मतलब नहीं है, खाई हिंदू मुसलमान में कितनी उससे मतलब नहीं है। आप जानो, ये यहां पे प्रचार करेंगे इस्लाम का, नफरत के बीज बो रहे थे यहां, अब वहां करेंगे। तो ये देखिए, ये ड्रामा जो है ना ग्लोब का, पूरे वर्ल्ड का, ये ठीक नहीं है। और इसी पे ये पूरा वीडियो की आखिर दिक्कत क्या होती है, भारत ने क्यों लगाया था बैन, मैंने आपको बताया कि ये अपने लेक्चर्स में, अपनी बातों में, अपने भाषणों में बड़े तीखे अंदाज में ऐसी बातें करते थे कि कट्टरता काफी बढ़ती थी, हिंदू मुसलमान के बीच में काफी खाई गहरी होती जाती थी। उससे क्या होता है, आतंकवाद जन्म लेता है, और आतंकवाद जन्म लेता तो किसी का भला नहीं रहता। क्योंकि भारत ने क्यों लगाया था बैन, ये मैंने आपको बताया। इनकी जो फाउंडेशन कंपनी थी उस पर भी पूरा बैन लगा हुआ था, इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन 2016 के अंत में उनको लगा ये गिरफ्तार होंगे तो ये देश छोड़ के निकल लिए थे। और आतंकवाद का समाज पे क्या असर पड़ता है ये बताने को आपको जरूरत नहीं है। जब दंगे फसाद होते हैं, लोग एक दूसरे को मारते हैं तो निर्दोष लोग मर जाते हैं, वहां की इकोनॉमी ग्रो नहीं कर पाती, रोजगार के साधन खत्म हो जाते हैं, जो बेसिक डेवलपमेंट्स है वो भी रुक जाते हैं। जितना लिखा जाए उससे बहुत ज्यादा असर होता है मानसिक दृष्टि से और समाज की दृष्टि पर और इकोनॉमिक दृष्टि से। आतंकवाद पूरे देश को ले डूबता है, न रोजगार, न क्रिएटिविटी, न खाने का साधन, न पढ़ने का साधन, सब कुछ चौपट हो जाता है क्योंकि बंदूकें चलने लगती, मालूम नहीं रहता कौन किसको मार देगा। तो आतंकवाद तभी खत्म होगा जब कट्टरता खत्म होगी। ये हमारे पूरे वर्ल्ड को समझने की आवश्यकता है। आतंकवाद को दूर करने के उपाय क्या हैं? उपाय यही है कि हम लोग कट्टरता को जन्म ना दें, प्रॉपर रोजगार अपना काम को लेके तरजीह दी जाए, पढ़े लिखे लोग जिसे अच्छा बड़ा भला बुरा समझ सकें। ये बातें अगर इस तरीके से होंगी कि लोगों को रहने खाने को मिलेगा, नफरत के बीज नहीं बोए जाएंगे, पढ़ाई लिखाई एजुकेशन को थोड़ा प्रमोट किया जाएगा, तो कट्टरता भी कम होगी। लोग ये समझ पाएंगे कि मानव जाति के लिए अच्छा क्या है, बुरा क्या है, कैसे मिलके प्रेम से अपने को रहना है। और राजनाथ सिंह ने भी कहा था कि हम लोग अभी बड़ी स्ट्रिक्ट एक्शन ले रहे हैं कि नो मनी फॉर टेरर, यानी कहीं से भी कोई फंडिंग अगर आ रही है आतंकवाद को तो फंडिंग की पाइपलाइन कट होनी चाहिए, क्योंकि किसी भी चीज को चलाने के लिए पैसे की आवश्यकता पड़ती है, तो वो पाइपलाइन हम लोग काट देंगे और इस पे कट्टर एक्शन, मतलब कड़ा एक्शन लेंगे ये लोग। तो यही वीडियो था कि आपको ये पता चले कि जहां पर एक कंट्री पकड़ के जेल में डालना चाहती है, वहीं पर दूसरी कंट्री उसका सम्मान कर रही है इस्लाम धर्म का प्रचार कराने के पीछे। तो आपको वीडियो कैसा लगा आप बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much, all the best.